ओम श्री शिवाय नमस्तुभ्यम। दोस्तों, मैं शिविका आप सभी का आपके अपने YouTube channel Shiv Nandini Shivika में हार्दिक स्वागत करती हूँ।
दोस्तों, आज का ये ज्योतिषीय वीडियो विशेषकर मिथुन राशि वाले व्यक्तियों के लिए बेहद ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि आज हम एक नहीं बल्कि तीन, जी हाँ, अप्रैल, मई और जून का पूरा महीना आपका कैसा जाएगा, और सिर्फ कैसा नहीं, हर एक चीज़, सब कुछ, आपका स्वास्थ्य, बच्चों की पढ़ाई, एग्जाम्स, प्रेम प्यार, प्रेम विवाह, विवाह तथा वैवाहिक जीवन के साथ ही भाग्य, करियर और व्यवसाय, इन तीन महीनों में कैसा रहेगा, सिर्फ कैसा नहीं, कुंडली के साथ में प्रैक्टिकली भी आपको समझाऊंगी मैं। करना क्या है, स्क्रीन पर दिख रही कुंडली पर आपको फोकस रखना है, जो कि मिथुन राशियों की कुंडली है दोस्तों। तो इन तीन महीनों में आपके ग्रह आपकी कुंडली में ना दोस्तों कुछ इस प्रकार से विराजमान रहेंगे जैसे कि फिलहाल आप स्क्रीन पर देख पा रहे हैं। कुंडली के अंदर जो भी आप जानना चाहते हैं, करियर, पढ़ाई, लव रिलेशन, प्रेम विवाह हो या फिर विवाह हो, भाग्य, व्यवसाय के बारे में या फिर किसी भी चीज़ के बारे में अगर आप कुछ भी जानना चाहते हैं, हर एक की बात करेंगे आज। कोई भी सवाल आपके नहीं छूटने वाले हैं, सभी प्रश्नों के जवाब आपको आज मिलेंगे, वो भी सटीक। हालांकि ये प्रेडिक्शंस आपके जन्म की राशि चंद्र राशि पर आधारित है। तो दोस्तों, सबसे पहले बात करेंगे आपकी नौकरी, करियर, रेप्यूटेशन तथा व्यवसाय और प्रोफेशनल लाइफ की। तो दोस्तों, कुंडली का ये जो दशम घर आप देख रहे हैं, यही होता है करियर और व्यवसाय के साथ साथ प्रोफेशनल लाइफ और नौकरी का। तो दोस्तों, इस घर के जो स्वामी है वो बनते हैं आपके कौन? स्वयं देवताओं के गुरु बृहस्पति, जो कि अप्रैल के पूरे महीने आपके एकादश भाव यानी कि इलेवेंथ हाउस में रहेंगे। परंतु एक मई जैसे ही हो जाएगा तो एक मई को वो आपके द्वादश यानी कि कुंडली के बारहवें घर में प्रवेश करके मई और जून का पूरा महीना वहीं पर रहेंगे। तो दोस्तों, देवगुरु बृहस्पति आपके द्वादश भाव में पूरे बारह वर्षों के बाद आ रहे हैं, तो निश्चित कुछ तो बड़ा करके ही जाएंगे, खासकर स्पिरिचुअलिटी के फील्ड से जो भी व्यक्ति जुड़े हुए हैं। दोस्तों, अप्रैल का पूरा महीना व्यापार में जो है या फिर जो शुरू करना चाहते हैं खुद का व्यवसाय, उनके लिए एक वरदान साबित होगा ये महीना। कौन सा? अप्रैल का, क्योंकि उस वक्त दोस्तों आपके दशमेश यानी कि दशम घर के स्वामी बुधदेव के साथ में होंगे, वो भी एकादश भाव में, जो कि लाभ का घर होता है कुंडली में, तो निश्चित लाभ तो करा के ही जाएंगे। करियर, नौकरी, प्रमोशन, प्रोफेशनल लाइफ में जबरदस्त तरक्की मिलेगी दोस्तों। लेकिन जो व्यवसाय से जुड़े हुए हैं उनका क्या ही कहना, सबसे ज्यादा यही मुनाफा कमाएंगे। हालांकि जो कपड़ों के काम में है उनकी सेल्स बढ़ जाएगी, और जो मंत्र अनुष्ठान वगैरह से जुड़े हुए रहते हैं उनका कार्य निर्विघ्न संपन्न होने लगेंगे। लेकिन दोस्तों 12 वर्षों के बाद आपके दशम भाव के स्वामी गुरु जब 1 मई को आपके 12वें घर में प्रवेश करेंगे और जून के लास्ट तक वहीं रहेंगे तो सिर्फ एक चीज अच्छा करेंगे, स्पिरिचुअलिटी से जुड़ा हुआ कोई भी काम आप अगर करेंगे तो निश्चित आपको सफलता दिलाएंगे और कार्य निर्विघ्न संपन्न भी कराएंगे। लेकिन अपने पेट का आपको विशेष ध्यान रखना होगा और नौकरी, प्रमोशन, प्रोफेशनल लाइफ, बिजनेस, ये सब के लिए थोड़ा सा टफ टाइम भी होगा मई और जून का ये महीना। निराशा हाथ लग सकती है, खर्चे भी आपके बढ़ जाएंगे, क्योंकि एक तो गुरु बारहवें घर जो कि त्रिक यानी डिजीज का घर होता है कुंडली का, वहां पर रहेंगे। ऊपर से दोस्तों गुरु के लिए आपकी कुंडली का ये जो बारहवां घर है वो उनके शत्रु का घर बन जाता है, जिस वजह से मान सम्मान, करियर, नौकरी, प्रोफेशनल लाइफ, ये सबसे रिलेटेड आपको दिक्कत हो सकती है और बिजनेस में लाभ से ज़्यादा काम का प्रेशर बढ़ेगा और आप थोड़े खुद को डिप्रेस्ड भी पाएंगे और कार्यों में रुकावटें ज़्यादा आएंगी। ओवरऑल कहें तो 1 मई के पहले का समय बेहद अच्छा जाएगा आपका, बहुत अच्छे से व्यतीत होगा। बट उसके बाद का समय स्पिरिचुअलिटी और मिस्ट्री के फील्ड के रिलेटेड और डीप नॉलेज के लिए सबसे बेहतरीन समय होगा उसको गेन करने के लिए। अब दोस्तों जब देवगुरु बृहस्पति की बात हो ही रही है तो चलिए विवाह और वैवाहिक जीवन की भी बात कर लेते हैं, क्योंकि इन दोनों का घर सप्तम है कुंडली का और सप्तम भाव के स्वामी भी आपके देवगुरु बृहस्पति ही बनते हैं। तो दोस्तों अप्रैल का पूरा जो महीना है वो विवाह तथा विवाह से रिलेटेड कोई भी कार्य और वैवाहिक जीवन अति उत्तम रहेगा, क्योंकि एक तो आपके सप्तम भाव के स्वामी कौन, देवगुरु, वो अप्रैल में एकादश भाव लाभ के घर में बैठे रहेंगे, यानी कि विवाह और वैवाहिक जीवन दोनों में आपको लाभ दिलाएंगे और ऊपर से अपने घर पर दृष्टि भी रखेंगे, यानी कि एकादश भाव में रहकर सप्तम भाव पर दृष्टि रहेगी उनकी। अब दोस्तों जब गुरु की पहुंच ही अपने घर तक रहेगी तो ऐसे में भला कौन उसका क्या ही बिगाड़ सकता है। तो अच्छे प्रस्ताव आएंगे, विवाह के कार्य निर्विघ्न संपन्न भी होंगे, विवाह तय हो सकता है, एंगेजमेंट फिक्स्ड हो सकता है। साथ ही वैवाहिक जीवन में पति पत्नी एंजॉय करते रहेंगे एक दूसरे की कंपनी को। हालांकि दोस्तों एक बहुत ही खूबसूरत बॉन्डिंग भी डेवलप होगा पति पत्नियों के बीच में, अंडरस्टैंडिंग बढ़ेगी, एक दूसरे को वो समझेंगे भी, इवन एक दूसरे के लिए खड़े भी रहेंगे। परंतु दोस्तों 1 मई के बाद जैसे ही सप्तम यानी कि आपके सप्तम घर के जो स्वामी हैं देवगुरु बृहस्पति, जब वो आपके 12वें घर में प्रवेश कर जाएंगे तो उसके बाद से सब में थोड़ी बहुत विघ्न आना शुरू हो जाएगा। 1 मई के बाद का समय वैवाहिक जीवन और विवाह दोनों के लिए मुश्किलों भरा हो सकता है। अब दोस्तों बात भाग्य की करें तो जैसे आपको पता ही होगा कि कुंडली का ये जो नवम घर होता है इसी को भाग्य का घर कहा जाता है। जिस घर के स्वामी आपके बनते हैं कौन, स्वयं न्यायदाता शनि महाराज, जो कि दोस्तों आपके नवम भाव में ही विराजमान रहेंगे 3 महीने, कोई परिवर्तन नहीं करेंगे।
जैसे आप देख रहे हैं कि नवम भाव के स्वामी कहाँ विराजमान है, नवम घर में ही रहेंगे। तो हाँ, यहाँ कोई चिंता वाली बात तो होगी नहीं पूरे तीन महीने, क्योंकि भाग्य का भरपूर साथ आपको मिलता रहेगा। पर जैसे दोस्तों हर इंसान का एक खुद का स्वभाव होता है ना, बिल्कुल वैसे ही शनिदेव का भी एक है। क्या वो कर्म के अनुसार फल देते हैं। अब अगर आपको सही कार्यों में भाग्य का साथ चाहिए होगा तो निश्चित साथ दिलाएंगे भाग्य का, परंतु गलत कार्यों में अगर आप भाग्य का साथ चाहेंगे तो ये तो नहीं होने वाला दोस्तों। ओवरऑल कहें तो खुद के घर में भाग्य के स्वामी होने से आप थोड़ा अपने पिता को ज़्यादा सपोर्ट करेंगे, उनकी कही हुई हर बात आप मानेंगे। इवन ये कहा जाए कि उनकी कही हुई हर एक बात आपके लिए एक लक्ष्मण रेखा होगी। भाग्यवान तो रहोगे ही आप, और विदेश घूमने का अगर प्लान है तो जा सकते हो आप, क्योंकि उसका योग बना हुआ है। लैंड, प्रॉपर्टी, गाड़ी, मकान कुछ लेना अगर आप चाहते हैं तो इकतीस मई से पहले और पंद्रह जून के बाद का समय सर्वोत्तम रहेगा। प्रतियोगिता में सफलता हाथ लगेगी। लेकिन दोस्तों तेईस अप्रैल तक, यानी कि अप्रैल फर्स्ट से तेईस अप्रैल तक दोस्तों व्यवसाय में विशेष ध्यान देना होगा आपको, क्योंकि मंगल शनि दोनों साथ में होंगे। अब सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक दोस्तों स्वास्थ्य, पढ़ाई और लव रिलेशन तथा प्रेम विवाह की। दोस्तों स्वास्थ्य की बात करें तो कुंडली का पहला घर स्वास्थ्य का ही होता है, लेकिन आपके पहले घर में तीन इसलिए लिखा हुआ है क्योंकि आपकी राशि तीन नंबर पे आती है, मेष, वृषभ, उसके बाद मिथुन, है ना, तीन नंबर पे आई ना, तो इसलिए आपके पहले घर पे तीन लिखा हुआ है। कंफ्यूज नहीं होना दोस्तों, समझना है चीजों को। देखिए यह आपका पहला घर, सभी घरों के तरह ही कुंडली में इस पहले घर के जो स्वामी हैं आपके, वो बनते हैं कौन? स्वयं बुध देव, जो कि अप्रैल स्टार्टिंग से इकतीस मई तक आपके एकादश भाव यानी कि कुंडली के लाभ के घर में रहेंगे और इकतीस मई से पंद्रह जून आपके बारहवें घर में और पंद्रह जून के बाद से वो खुद के घर में ही रहेंगे, यानी पहले घर में विराजमान रहेंगे। तो दोस्तों वैसे तो स्वास्थ्य आपकी काफी अच्छी रहेगी इन तीन महीनों में, परंतु इकतीस मई से पंद्रह जून ये जो समय है ना दोस्तों, इसमें थोड़ा आपको अपना बेहद ही ज्यादा विशेष ध्यान रखना होगा, क्योंकि आपके स्वास्थ्य के स्वामी बुध रोग के घर कुंडली के बारहवें घर में उस वक्त रहेंगे। खर्चे जो है वो आपकी बढ़ जाएगी और थोड़ा स्वास्थ्य पे भी अटैक हो सकता है इस समय। बाकी चिंता ना करें, जो भी हुआ होगा इकतीस से पंद्रह जून के बीच सब कुछ आप रिकवर भी कर लेंगे, जब बुध अपने खुद के घर यानी कि पहले घर में प्रवेश करेंगे, जो कि पंद्रह जून को होगा। पढ़ाई की बात करें तो दोस्तों कुंडली का पंचम भाव एजुकेशन तथा कुछ भी लर्न करने का घर है विद्यार्थियों का, जिस घर के स्वामी आपके बनते हैं कौन? शुक्रदेव। वैसे तो दोस्तों ये तीन महीने आपके बहुत ही अच्छे से जाएंगे इस बार, लेकिन उन्नीस मई से बारह जून इस समय तबीयत थोड़ा धोखा दे सकती है दोस्तों विद्यार्थियों को। मन उनका थोड़ा सा डाइवर्ट हो सकता है, आलस उनमें ज़्यादा दिखाई दे सकती है, कुछ भी बच्चे डिसाइड करेंगे इतनी सिलेबस खत्म करनी है, इतनी दिन में ये करना है, वो कंप्लीट करना है, पर कर नहीं पाएंगे, टालते ही जाएंगे, आज नहीं कल, कल नहीं परसों। ओवरऑल देखें तो 19 मई से पहले का जो समय है वो बहुत ही शानदार जाएगा बच्चों के लिए। उनकी परफॉर्मेंस चाहे पढ़ाई में हो या फिर किसी और क्रिएटिविटी में हो, छा जाएंगे, मान सम्मान सब मिलेगा। हालांकि दोस्तों जो कपल्स बच्चे प्लानिंग करने के बारे में सोच रहे हैं उनके लिए 19 मई से 15 जून का ये जो समय है ना दोस्तों, उतना अच्छा नहीं होगा। बाकी हायर एजुकेशन, पढ़ाई, फॉर्म फिलअप, न्यू एडमिशन आदि के लिए 12 जून के बाद और 19 मई से पहले का समय जबरदस्त रहेगा, निर्विघ्न कार्य आपके संपन्न होंगे। अब प्रेम प्यार, प्रेम विवाह की बात करें तो दोस्तों कुंडली का पंचम भाव ही इसका भी घर होता है। हालांकि प्रेम विवाह के लिए 19 मई से 15 जून को छोड़ दे के इन तीन महीनों में आप कभी भी स्टेप या फिर डिसीजन या, या फिर रिश्ता पक्का सब कुछ आप कर सकते हैं, आपके भविष्य के लिए सर्वश्रेष्ठ रहेगा। बाकी इकतीस मई से 15 जून आपके लव पार्टनर कुछ उखड़े हुए रहेंगे आपसे, उनकी बातों में कुछ खटास आपको महसूस होगी जो आपको हर्ट तक कर सकती है। हालांकि जो भी आपके प्यार के दुश्मन हैं वो मुंह के बल गिरेंगे, खुद की क्या कराए पे खुद ही पानी डाल देंगे। बाकी दोस्तों मिसअंडरस्टैंडिंग और आर्ग्यूमेंट्स ये तो थोड़ी बहुत नोक झोंक चलती ही रहेगी। तो दोस्तों ये बताया हमने आने वाले तीन महीने आपके लिए कैसे रहेंगे। चलिए अब हम मिलेंगे और एक राशि की तीन महीनों के प्रेडिक्शंस के साथ में। Till then take care and bye bye.